नमस्कार, आप देख रहे हैं JANBHAWANA TIMES, आपके साथ मैं हूं अंकिता। कल तक कांग्रेस नेता Rahul gandhi अपने नए लुक को लेकर चर्चा में थे। bharat jodo yatra के दौरान उन्होंने जो गेटअप रखा था, 170 दिनों बाद उन्होंने दाढ़ी और मूछें ट्रिम कराकर उस गेटअप को बदल डाला और इसी कूल लुक में वो लंदन पहुंचे। अब आज उनका Cambridge university में दिया गया भाषण चर्चा में है, जिसमें उन्होंने पीएम मोदी पर जमकर हमला बोला। कांग्रेस नेता Rahul gandhi ने अपने ब्रिटेन के दौरे के दौरान Cambridge university के बिजनेस स्कूल में छात्रों को संबोधित किया। इस दौरान Rahul gandhi ने देश की मोदी सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने पीएम मोदी पर लोकतांत्रिक संस्थाओं को कमजोर करने का आरोप लगाया, तो भारत में उनकी जासूसी किए जाने की भी बात की। हालांकि इस दौरान एक मौका ऐसा भी आया जब कांग्रेस नेता ने केंद्र की मोदी सरकार की नीतियों की तारीफ भी की। अब राहुल के इस भाषण पर केंद्रीय मंत्री Anurag Thakur ने पलटवार करते हुए कहा है कि तीन विधानसभा चुनावों के नतीजे बताते हैं कि कांग्रेस का सूपड़ा साफ हो गया है। उन्होंने कहा कि ये नतीजे क्या आएंगे उन्हें पता था। Anurag Thakur ने Rahul gandhi पर तंज कसते हुए कहा कि पेगासस उनके मोबाइल में नहीं, उनके दिलो दिमाग में बैठा हुआ है। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में दुनिया भर में भारत का मान सम्मान बढ़ा है। उन्होंने Rahul gandhi को निशाने पर लेते हुए कहा कि इटली की पीएम जॉर्जिया मेलोनी ने क्या कहा, शायद उन्होंने सुना नहीं था। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी को दुनिया भर में लोग प्यार करते हैं। ठाकुर ने पेगासस मामले पर कहा कि ऐसी क्या मजबूरी थी जो उन्होंने अपना फोन जमा नहीं कराया। उन्होंने कहा कि ये अपने विदेशी दोस्तों के जरिए बार-बार देश को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। उन्होंने कहा कि Rahul gandhi मीडिया को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, यही नहीं देश की संवैधानिक संस्थाओं को बदनाम करने का कोई मौका नहीं छोड़ते। Anurag Thakur ने कहा कि Rahul gandhi को बार-बार झूठ बोलने और देश का अपमान करने की आदत है। उन्होंने कहा कि भारत को बदनाम करने के लिए विदेशी धरती, विदेशी दोस्तों और विदेशी एजेंसियों का इस्तेमाल करना उनकी आदत बन चुकी है। ये चीजें कांग्रेस के एजेंडा पर सवाल खड़े करने वाली है। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए JANBHAWANA TIMES के साथ। नमस्कार।